Hello guys, welcome to my channel KathaKar. यहाँ मैं आपके लिए कुछ प्रसिद्ध लेखकों के उपन्यास प्रस्तुत करूँगी। फ़िलहाल हम सुन रहे हैं Surendra Mohan Pathak की उपन्यास One Way Street. अगर आपको मेरी प्रस्तुति पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और लाइक और कमेंट ज़रूर करिए। आपके मनपसंद उपन्यास के नाम कमेंट्स में ज़रूर मेंशन कीजिए। धन्यवाद। अगले रोज़ आधी रात के बाद मैं लोहिया अस्पताल की मॉर्ग में मौजूद था, जहाँ की मैं पुलिस के बुलावे पर सोते से उठकर पहुँचा था। इंस्पेक्टर यादव मुझे मॉर्ग के सामने के हॉल में मिला। वो मुझे मॉर्ग की तारीख हॉल में लेकर आया। उसने मुझे एक पहियों वाले स्ट्रेचर के करीब ले जाकर खड़ा किया, जहाँ की सफ़ेद चादर से ढकी एक लाश पड़ी थी। यादव के इशारे पर स्ट्रेचर की दूसरी तरफ़ खड़े अर्दली ने लाश पर से चादर खींच ली। फटी फटी आँखों से मैंने हरीश पांडे के मुर्दा चेहरे को देखा। वही है, मेरे पहलू से यादव धीरे से बोला। हाँ, मैं फंसे कंठ से बोला। कब, कैसे कैसे हुआ? चाकू मारा पीठ में किसी ने, पीठ की तरफ़ से दिल में उतर गया। कहाँ मिला? पूसा रोड की अंधेरी गली में पड़ा था। एक ऑटो वाला पेशाब करने की नीयत से उस गली में घुसा था तो उसे वहाँ वो लाश पड़ी दिखाई दी थी। उसने रात को एक इलाके की गश्त करने वाले एक चौकीदार को खबर दी। चौकीदार ने आगे पुलिस को खबर दी। गली कौन सी थी? सर्विस लेन, चार नंबर गली के दाएँ बाजू के पिछवाड़े की। कत्ल वही हुआ था? नहीं, लगता है कत्ल कहीं और हुआ था, लेकिन लाश वहाँ लाकर फेंकी गई थी। कब हुआ? रात को नौ बजे के करीब का अंदाज़ा है। तस्दीक सुबह पोस्टमार्टम करने पर ही होगी। लाश कब मिली? अभी कोई एक घंटा पहले। शिनाख्त कैसे हुई? इत्तेफाक से। मैं किसी और काम से, किसी और केस के सिलसिले में अस्पताल पहुंचा था, जबकि लाश जा रही थी। इत्तेफाक से मेरी निगाह लाश पर पड़ी थी और मैंने उसे पहचाना था। मुझे पता था कि ये कभी कभार तुम्हारे लिए काम करता था, इसलिए मैंने तुम्हें फ़ोन किया। मुझे? इसके घर वालों को नहीं? हमें पता नहीं ये कहाँ रहता था। ड्राइविंग लाइसेंस पर घर का पता दर्ज होता है। इसका ड्राइविंग लाइसेंस इसकी जेब में नहीं था। इसकी जेब से कुछ बरामद नहीं हुआ है। इत्तेफाक से मैंने इसे न पहचाना होता और अभी तुम्हारे से तस्दीक न कराई होती तो इसकी शिनाख्त नामुमकिन थी। ओह, शिनाख्त का कोई ज़रिया पीछे नहीं छोड़ा छोड़ा गया है कोहली। कोट, पतलून, तमी, कमीज़ पर से दर्जी का बिल्ला तक उधेड़ कर उतार लिया गया है। ज़रूर कोई नहीं चाहता था कि इसकी जल्दी शिनाख्त हो पाती, तभी तो कत्ल कहीं और हुआ और लाश कहीं और फेंकी गई है। यह कैसे कह सकते हो जहाँ लाश पड़ी मिली थी वहीं कत्ल नहीं हुआ था?
एक तो बहे हुए खून की मिकदार से। कत्ल पुसा रोड की गली में हुआ होता तो वहाँ ढेरों खून पाया जाता था, जो कि नहीं पाया गया था। दूसरे साढ़े दस बजे के करीब इस इलाके में हल्की बारिश हुई थी। गली में लाश के नीचे की ज़मीन भी नम भी नम पाई गई थी। जैसे कि मैंने कहा कि कत्ल का अंदाज़ा नौ बजे के करीब का है, अगर कत्ल उस वक्त वही गली में हुआ होता तो लाश के नीचे की ज़मीन सूखी मिलती। ओह, मैं लाश की तरफ़ से मुँह फेरने ही लगा था कि यादव ने मेरी बाह थाम ली और मुझे ऐसे करने से रोका। मैंने प्रश्न सूचक नेत्रों से उसकी तरफ़ देखा। अच्छे जासूस हो, यादव ने दबे स्वर में बोला। कुछ देखा ही नहीं? क, क्या नहीं देखा? इसके मुँह को देखो, गौर से, करीब से, झुक कर। मैंने ऐसा ही किया तो मुझे होठों पर एक अजीब सी लाली दिखाई दी। मुँह पर वार, मैं सोचता हुआ बोला, जिसकी चोट का निशान ये चोट के नहीं है, लिपस्टिक के निशान है। लिपस्टिक? मैं अचकचा कर बोला, जो मर्द नहीं औरतें लगाती है। क्या पांडे भी तुम्हारे जैसा रंगीला राजा था? नहीं। नहीं। मैं उसकी ज़ाती ज़िंदगी से बहुत ज़्यादा वाकिफ़ नहीं। जितना वाकिफ़ हूँ उसकी बिना पर यही कह सकता हूँ कि पांडे बहुत सिंसियर आदमी था। काम के वक्त काम ही करता था। लिहाजा काम कर रहा था। हाँ, तुम्हारे लिए? हाँ। फिर तो कत्ल की वजह तुम्हारा काम हो सकता है। अब मैं क्या कहूँ? तुम ना कहो तो और कौन कहे? मैं खामोश रहा। क्या कर रहा था वो? लाश के सिरहाने खड़े होकर जवाब देना ज़रूरी है। उसने कुछ क्षण घूर कर मुझे देखा और फिर अर्दली को इशारा किया। अर्दली अर्दली ने लाश को पूर्ववत चादर से ढक दिया। मैं यादव के साथ बाहर मोर के सामने एक खुले कंपाउंड में पहुँचा, जहाँ सबसे पहले मैंने अस्थिर हाथों में अपना डनहिल का पैकेट निकाला और एक सिगरेट सुलगाया। बेचैनी से मैंने उसके दो तीन कश लगाए और फिर बोला, पांडे बहुत ही मामूली असाइनमेंट पर था। वो कोई ऐसा काम नहीं कर रहा था जिसमें खून खराबे की नौबत आती। उसने महज एक आदमी के पीछे लगना था और उसकी मूवमेंट्स पर निगाह रखनी थी। कौन आदमी? हिचकिचाते हुए मैंने बताया। कल भी वो अपने इसी काम पर तैनात था। हाँ। किसी और का दखल कैसे बना होगा इस रूटीन में? काम छोड़कर किसी औरत के चक्कर में पड़ गया होगा या काम में ही किसी औरत का शिरकत निकल आई होगी? क्या पता। जबकि इतने बड़े डिटेक्टिव हो। डिटेक्शन में मैं गीली गीली आबरा कडाबरा बोलकर डंडे से करता हूँ। वो डंडा इत्तेफाक से घर रह गया है। मजाक मत करो। मैं खामोश रहा। ये कत्ल का मामला है, यादव बोला। मैंने सहमति से सिर हिलाया। कत्ल हो जाए तो कातिल को तलाश करना होता है। फ़िलहाल कत्ल का कोई सुराग हमारी पकड़ में नहीं आया है। कत्ल का कोई सुराग तुम्हारे ज़रिए हमारे हाथ लग सकता है।
मरने वाला तुम्हारा दोस्त था, तुम्हारा सहयोगी था, इसलिए कहना ना होगा कि उसके कातिल की गिरफ्तारी में तुम्हारी भी उतनी ही दिलचस्पी होनी चाहिए जितनी कि हमारी है, बल्कि ज़्यादा होनी चाहिए। इसलिए कत्ल से ताल्लुक़ रखता कोई नुक्ता तुम्हारे जहन में है तो उसका ज़िक्र करो। फ़िलहाल ऐसा कुछ नहीं है। आगे हो सकता है। बाद में कोई ऐसी बात तुम्हें याद आ सकती है जिसका रिश्ता कत्ल से निकल सकता है। अब क्या तुम्हें यह भी समझाना होगा कि ऐसा हो जाने पे तुम्हें क्या करना है? नहीं, ऐसी कोई बात निकली तो मैं उसकी फ़ौरन खबर तुम्हें करूँगा। और अपनी निजी जासूसी की लाइन पुलिस की लाइन से मिलाकर रखोगे। मैं पांडे के कातिल को पाताल से भी खोज निकालूँगा, जैसा कोई बेहुदा ड्रामाई संकल्प नहीं धारण करोगे। तुम समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ? समझ रहा हूँ। तुम चाहते हो कि मैं हाथ पर हाथ रख कर बैठ जाऊँ। गलत, मैं ऐसा नहीं चाहता। मैं सिर्फ़ ये चाहता हूँ कि तुम्हारी कारगुजारियों की पुलिस को खबर हो। इसलिए खबर हो क्योंकि ये तुम्हारा कोई प्राइवेट केस नहीं है। इसमें तुम्हें पुलिस की कोई लाइन क्रॉस नहीं करनी है। अलबत्ता पुलिस के समांतर या आगे पीछे चलने के, चलने का तुम्हें पूरा अख्तियार है। हम्म ये कोई दौड़ नहीं है जिसमें तुम्हें पुलिस के आगे निकल कर दिखाना है, समझे? यानी कि पुलिस दौड़ में शामिल है। और क्या नहीं है? तुम समझते हो कि पांडे के कातिल को तलाश करने में हम अपनी तरफ़ से कोई कोशिश उठा रखेंगे। जब तुम्हारे ऐसे मज़बूत इरादे हैं तो फिर मैं भला क्यों कर रेस में तुम्हारे आगे आगे निकल जाऊँगा? शायद निकल जाओ। ऐसा हो जाए तो रुक कर पुलिस के अपने करीब पहुँचने तक इंतज़ार करना या वापस लौटना। ठीक है। कोहली, इस मामले में तुम ये समझो कि एक से भले दो। पांडे पर हमला उसे लूटने की नीयत से हुआ हो सकता है। तुम्हारे जहन पर अपने दोस्त की मौत का सदमा हावी है, इसलिए ऐसी नासमझी की बात कर रहे हो। पांडे को लूटने की कोशिश में उसकी जान गई होती तो लाश वही पाई गई होती जहाँ कि उस पर हमला हुआ था। तो लुटेरे ने उसकी जेबें मुकम्मल तौर पर खाली कर देने की और उसके कपड़ों पर शिनाख्ती बिल्ले तक उधेड़ उतार देने की जहमत नहीं की होती। उसके होठों पर लिपस्टिक के निशान न पाए जाते। सॉरी, अब पांडे का पता बोला। मैंने यादव को पांडे के करोलबाग स्थित घर का पता और टेलीफोन नंबर लिखवाया। पुलिस तफ्तीश के लिए वहाँ पहुँचेगी, यादव बोला। वारदात की खबर घर वालों तक तुम पहले पहुँचाना चाहो तो हमें कोई एतराज़ नहीं। वहाँ खबर पहले पहुँचे या मेरे ज़रिए, पांडे के घर तो मुझे जाना ही होगा। अभी जाओगे? हाँ ठीक है। सुबह नौ बजे मैं अपने ऑफ़िस पहुँचा। मैं भीतर अपनी टेबल पर जाकर बैठा तो सबसे पहले मैंने वो पैड तलाश किया, जिस पर मेरी परसों शाम वाली क्लाइंट अपना नाम, पता, टेलीफोन नंबर वगैरह दर्ज करके गई थी।
पैड पर बड़े बड़े अक्षरों में लिखा था, प्रिया सिब्बल, पाँच, Pusa road, phone number five seven eight five four four six. मैंने फ़ोन अपनी तरफ़ घसीटा और उस नंबर पर घंटी दी। काफ़ी देर घंटी बजते रहने के बाद जवाब मिला, हेलो, मैं बोला, ये five seven eight five four four six है? हाँ, एक खुरदुरी मर्दाना आवाज़ आई। मिसेस सिब्बल प्लीज़। कौन? प्रिया सिब्बल। कौन? अरे भाई, मिसेस प्रिया सिब्बल, बहरे हो क्या? यहाँ कोई प्रिया सिब्बल नहीं रहती। कहाँ गई? कहाँ गई क्या मतलब? इस नाम से यहाँ कोई नहीं रहता है। ये five seven eight five four four six ही है ना? हाँ। ये मिसेस सिब्बल का नंबर नहीं है? नहीं, किसका है? क्यों बताए? भाई लगा तो ये पाँच पूसा रोड पर ही हुआ है ना? ये भी क्यों बताए? बता दो यार, मेहरबानी होगी। वो क्या है कि ये फ़ोन आजकल इस्तेमाल में नहीं है और इस पते पर अब कोई नहीं रहता है। तत्काल संबंध विच्छेद कर दिया गया। मैं हकबकाया सा कुछ क्षण रिसीवर को देखता रहा। फिर मैंने एक और नंबर डायल किया जो कि पूसा रोड का ही था। तत्काल उत्तर मिला। बख्शी है? मैंने पूछा। कौन बोल रहा है? पूछा गया। कोहली, सुधीर कोहली। कहाँ से? नेहरू प्लेस से। मैं बख्शी का दोस्त हूँ। कोहली? हाँ, होल्ड करो। मैं बड़े धीरज के साथ रिसीवर कान से लगाए बैठा था। बख्शी पूसा रोड पर ही पच्चीस नंबर इमारत में एक छोटा सा रेस्टोरेंट चलाता था। एक मिनट बाद वो लाइन पर आया। हाँ भाई कोहली, मुझे उसकी सदा प्रसन्न आवाज़ सुनाई दी। नमस्ते। वो तो है ही, पर तेरे दर्शन पर्शन क्यों नहीं होते? कहाँ रहता है आजकल? कहाँ जाना है बाबूजी, दिल्ली शहर छोड़ के कोई जा सकता है? तभी तो गालिब ने कहा था कि कौन जाए गालिब दिल्ली की गलियाँ छोड़कर। जोक जोक सुनाएगा? सुना सुना, सवेरे सवेरे जोक ही सुना, पर वधिया होवे सरदारा वाला। जोक नहीं, जॉक जॉक। वो शायर जिसने कहा था कि आजकल गरचे दकन में है बड़े कदरे सुखन, कौन जाए जॉक पर दिल्ली की गलियाँ छोड़ के। गालिब ने नहीं कहा था? नहीं। चलना से जॉक भी कोई गालिब जैसा ही बड्डा शायर होगा जिसने अपनी गालिब जैसी बढ़िया बात कह सका। यानी कि दिल्ली में ही है। हाँ, अब बता फ़ोन कैसे किया? पूसा पूसा रोड रोड की पाँच नंबर इमारत में क्या है? क्या है मतलब? जैसे पच्चीस नंबर में बख्शी रेस्टोरेंट है, वैसे पाँच नंबर में क्या है? अब तो कुछ भी नहीं है। क्या मतलब? वो इमारत तो तोड़ी जा रही है, सुना है वहाँ कोई शॉपिंग आर्केड बनेगी। ओह, उस इमारत के बारे में कुछ और जानते हो? मैं तो कुछ नहीं जानता। अब भी इसलिए जानता हूँ क्योंकि टूट रही है, टूट रही है इसलिए रोज़ निगाह पड़ती है। ओह, ठीक है, शुक्रिया।
शुक्रिया ते होया, जब तू अपने चन वर्गे दर्शन देने कब आएगा? बहुत जल्दी बाबूजी, बहुत जल्दी। मैंने संबंध विच्छेद कर दिया। मैंने एक सिगरेट सुलगा लिया और मैं सोचने लगा, क्यों उस औरत ने मुझे एक गलत पता और फ़ोन नंबर दिया? कोई वजह मेरी समझ नहीं आई। ऐसी चिकनी, ऐसे ठस्सेदार औरत को ऐसा झूठ क्यों बोल गए? क्या महज इसीलिए कि मैं उस तक न पहुँच पाता? ऐसा था तो वो मुझे अपना पता बताने से वैसे ही साफ इनकार कर सकती थी, थी। मैंने अपने पास क्लाइंट का कोई संपर्क सूत्र न होने से नुकसान क्लाइंट का था, न कि मेरा। ऐसा था तो उसने किसी खास वक्त में, एक्सट्रीम इमरजेंसी में खास इस्तेमाल के लिए मोबाइल नंबर क्यों नहीं दिया? वो नंबर मैंने बिना उस पर निगाह डाले आगे पांडे को सौंप दिया था, क्योंकि असल में तो वो उसके ही काम आना था। तब तो मैंने सपने में भी नहीं सोच सकता था कि पांडे का एकाएक वो अंजाम होने वाला था जो कि हुआ। तब जो मुझे लगता था कि नंबर उसके पास हुआ या मेरे पास हुआ, एक ही बात थी। और फिर क्या गारंटी थी कि वो नंबर भी मेरे पास मौजूद नंबर और पते की तरह ही फ़र्ज़ी नहीं था। फिर ये बात भी जहन से निकाल पाना मुहाल था कि वो औरत निमित्त थी पांडे के कत्ल की राह पर लगने में। और लिपस्टिक? उस लिपस्टिक का क्या राज था जो मैंने पांडे के होठों पर लगी देखी थी? वो लिपस्टिक पांडे की किसी रंगीन मिजाजी की दस्तावेज हरगिज़ नहीं हो सकती थी। काम छोड़कर रंग घोलने बैठ जाने वाला शख्स वो नहीं था। ज़रूर वो किसी षड्यंत्र का शिकार हुआ था। किस षड्यंत्र का? किसी की निगरानी के करने के मामूली काम में षड्यंत्र कहाँ से आ टपका? मुझे कोई जवाब न सूझा। मैंने सिगरेट एशट्रे में झोंका, फ़ोन वापस अपने करीब घसीटा और पुलिस हेडक्वार्टर्स में इंस्पेक्टर यादव का नंबर डायल किया। संबंध स्थापित हुआ। मैं तुम्हें याद ही कर रहा था, तत्काल यादव बोला। अच्छा, मैं बोला, फिर तो कोई खास ही बात होगी। आम तो नहीं है, खासियत तो है उसमें, लेकिन उस खासियत का कोई मतलब नहीं समझ आ। बात क्या है? मैं उतावले स्वर में बोला। पांडे के मुंह पर लिपस्टिक लगी पाई गई थी, खास बात उसी में से निकली है। क्या? एक तो लिपस्टिक की किस्म की शिनाख्त की कोशिश की जा रही है। हमारा लैब एक्सपर्ट अगर उस उसे क्लासिफाई कर सका तो वो लिपस्टिक लगाने वाले की हैसियत, I mean social status की तरफ इशारा होगा। बस, मैं मायूसी से बोला, यही खास खास बात है। नहीं कोहली, खास बात यह है कि उस लिपस्टिक में एकदम प्योर हेरोइन के कण पाए गए हैं। क्या? ज़रूर वारदात से पहले किसी वक्त लिपस्टिक वाली ने प्योर हेरोइन की नसावर ली होगी, जिसके कुछ कण उसके होठों पर लग गए होंगे और फिर पांडे के मुंह पर ट्रांसफ़र हो गए होंगे।
ओह, इससे क्या समझे तुम? मैंने तुरंत जवाब नहीं दिया। मेरे जहन पर अभी फिर प्रिया सिब्बल का अक्स उभरा। क्या वो हीरोइन एडिक्ट थी? नहीं, हरगिज़ नहीं। होती तो ये बात मेरे से छुपी न रहती। हीरोइन के नशे के अपने शनाख्ती होते थे, जिन्हें कि मैं बाखूबी पहचानता था। उसने मुझे उल्लू तो यकीनन बनाया था, लेकिन इतना नहीं कि मैं ये भाप न पाता कि वो नशेड़ी थी। अरे लाइन पर हो, यादव उखड़े स्वर में बोला। हाँ तो जवाब क्यों नहीं देते? इस हीरोइन वाली बात ने तुम्हारे जहन में कोई घंटी बजाई? नहीं, मेरा मतलब फ़िलहाल। लेकिन बाद में बच सकती है। मुमकिन है। ठीक है, बाद में बजे तो खबर करना। ज़रूर। बल्कि आके मिलना। ठीक है। मैंने रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया। तभी रजनी ने ऑफ़िस में कदम रखा। मुझे अपने से पहले वहाँ मौजूद पाकर वो सख्त हैरान हुई। इस बात से वो अभी भी हैरान हुई थी कि सुबह सवेरे मैंने उससे कोई चूहलबाजी करने की कोशिश नहीं की। कोई बुरी खबर है? वो धीरे से बोली। मैंने संजीदगी से सहमति में सिर हिलाया। क्या? मैंने बताया। पूसा रोल करोल करोल बाग के पटेल नगर तक फैली हुई एक लंबी सड़क थी। वो बुनियादी तौर पर रिहायशी इलाका था, जो अब बड़ी तेज़ी से कमर्शियल हो, होता जा रहा था। वहाँ पाँच नंबर इमारत के तोड़े जाने का काम उस वक्त जारी था। इमारत का इमारत का ग्राउंड फ्लोर अभी सलामत था और ज़रूर वही कहीं वो टेलीफोन था जिससे मुझे जवाब मिला था। बहरहाल वो किसी मिसेस प्रिया सिब्बल का वर्तमान आवास नहीं हो सकता था। वो किसी मिस्टर लक्ष्मीकांत सिब्बल का भी वर्तमान आवास नहीं हो सकता था। पांडे से उसकी मौत से पहले मुझे कोई रिपोर्ट हासिल नहीं हुई थी, इसलिए कहना मुहाल था कि जो आदमी परसों शाम को हमें पार्क होटल में दाखिल होता दिखाया गया था, उसकी बाबत उसने क्या जाना था, कुछ जाना भी था या नहीं, और सच में वो शख्स वही था या नहीं था जो कि वो हमें बताया गया था, यानी कि उस औरत का पति। मैं आगे बढ़ा। बख्शी रेस्टोरेंट के करीब मैंने अपनी कार खड़ी करी। वो लंच डिनर की स्पेशलिटी वाला नॉन वेजिटेरियन रेस्टोरेंट था, जहाँ की चोरी छुपे जाने पहचाने ग्राहकों को ड्रिंक्स भी सर्व की जाती थी, इसलिए सुबह की उस घड़ी में अभी वहाँ कोई चहल पहल नहीं थी। मेरा निशाना बख्शी रेस्टोरेंट की अगली इमारत थी, जिसका नंबर की छब्बीस था। उस इमारत की तीसरी मंजिल पर एक बरसाती अपार्टमेंट था, सीढ़ियों के रास्ते जिस तक कि मैं पहुँचा। घड़ी पर निगाह डालते हुए मैंने उस, उसके बंद दरवाजे पर दस्तक दी। उस घड़ी ठीक साढ़े दस बजे थे। कोई जवाब न मिला तो मैंने फिर पहले से ज़्यादा देर तक दरवाज़ा खटखटाया। कौन है? भीतर से एक ऊँगती सी झुंझलाई सी आवाज़ आई। कोहली, मैंने बड़े सब्र से बोला, कौन? सुधीर कोहली, अब दरवाज़ा खोलते हो या मैं इसे तोड़ के चौखट से अलग करूँ? खोलता हूँ भाई, खोलता हूँ, ज़रा हौसला रखो, मुझे दरवाज़ा खोलने के काबिल डिसेंट हो जाने दो। मैं खामोश रहा। उठ के खड़ी हो। भीतर से आवाज़ आई, कोई मिलने आया है, चलता करो। एक स्त्री का स्वर सुनाई दिया। नहीं होने वाला, दरवाजे, दरवाज़ा तोड़ने पर आमादा है, तू हिला ज़रा। कुछ क्षण खामोशी रही। फिर एक चिटकनी सरकाए जाने की आवाज़ हुई। फिर दरवाज़ा खुला और फिर चौखट पर दिनेश वालिया प्रकट हुआ। वो कमर के साथ एक लुंगी लपेटे था, जिसे कि वो उस घड़ी भी व्यवस्थित करने की कोशिश कर रहा था। दिनेश वालिया लगभग चालीस साल का खूबसूरत व्यक्ति था, आर्टिस्ट था, जो कि सिगरेट और शराब बनाने वाली कंपनियों के उत्तेजक कैलेंडरों और पब्लिसिटी ब्रोशर्स के लिए न्यूड पेंटिंग्स बनाता था। कोहली, मेरे हाथ से मिलाता वो उत्साही, उत्साहीन स्वर में बोला, कैसे आ गया? उड़ कर आया, मैं बोला। गलती की जो यहाँ दरवाजे पर लैंड किया, वरना मैं खिड़की के रास्ते से सीधा भीतर भी दाखिल हो सकता था और आकर तुम्हारे सिर पर सवार हो सकता था। मैं एक क्षण ठिठका और फिर बोला, किसी और के सिर पर या कहीं और सवार हो सकता था। एहसान किया यार जो ऐसा नहीं किया। आह। उससे हाथ छुड़ाकर मैं भीतर दाखिल हुआ। भीतर पलंग पे एक कोने में ऊँघती जम्हाई लेती एक लड़की बैठी थी, जो कि एक बहुत बड़ी ज़रूर वालिया की थी। मर्दाना कमीज़ पहने थी। कमीज़ उसके घुटनों तक आ रही थी, जिसके आगे उसकी सुडौल टांगें नंगी दिखाई दे रही थी। लड़की नौजवान थी, खूब गोरे चिट्टी थी और सूरत और फिगर से कैलेंडर आर्ट के ही काबिल लगती थी। वो एक काफ़ी बड़ा कमरा था, जिसके एक पहलू में वो एक, एक पलंग था, एक सोफ़ा और एक रेफ्रिजरेटर था। दूसरे पहलू में पेंटिंग का सामान था, ईज़ल, कैनवस वगैरह बिखरा हुआ था। ईज़ल पर लगे कैनवस पर उस घड़ी जो अधूरी पेंटिंग लगी थी वो उसी लड़की की थी, जो कि अपने दोनों हाथ अपने सिर पर सिर पर ऊपर उठाए एक उत्तेजक मुद्रा में एक स्टूल पर बैठी थी। उसके जिस्म पर कोई कपड़ा नहीं था और पेंटिंग में उसके स्तन और भी पृष्ठ और उत्तेजक बनाए गए थे। कैनवस से निगाह हटाकर मैंने लड़की की तरफ देखा तो उसने जानबूझकर बड़ी फरमाइश फरमाइशी जमाई ली। हेलो, मैं बोला। लड़की ने जवाब न दिया। उसने केवल सहमति से सिर हिलाया। मैंने वालिया की तरफ घूमकर कहा, तुम्हारे से बात करनी है। करो, वालिया सहज भाव में बोला। सिर्फ तुम्हारे से। ओह, वो लड़की की तरफ घूमा। बाथरूम में जा, कपड़े भी ले जा। लड़की के चेहरे पर अप्रसन्नता के भाव आए। खास यार है, वालिया बोला। Whatever he says goes, so there.
कमीज़ के अलावा वो अपने जिस्म पर कुछ और नहीं पहने थी। उसने कुर्सी की पीठ पर पड़ी जीन और स्कीवी उठाई और धम धम चलकर अपनी अप्रसन्नता रिकॉर्ड करती पलंग से परे एक बंद दरवाज़ा खोलकर उसके भीतर गायब हो गई। बढ़िया, वालिया रंगीन स्वर में बोला। क्या? मैं हक बकाया सा बोला। विपाशा, ये लड़की। ओ हाँ, बढ़िया। चाहिए? नहीं नहीं, मेरा मतलब अभी नहीं। <clears throat> ओह, अभी नहीं, अभी कुछ और चाहिए। क्या? तुम्हारी अनडिवाइडेड अटेंशन। मेरे सामने बैठ जाओ और जो कहूँ उसे गौर से सुनो, जो पूछूँ उसका जवाब दो। ऐसा? हाँ। कोई गंभीर मसला है? हाँ। ठीक है फिर। वो पलंग के पायताने में बैठ गया। मैं उसके सामने एक स्टूल पर बैठ गया। मैंने डनहिल का पैकेट निकालकर उसे सिगरेट पेश किया और ख़ुद भी लिया। फिर कुछ क्षण धुएँ के बादलों में से मैं उसे अपलक देखता रहा और फिर बोला, आजकल नसवार का क्या हाल है? नसवार? वो हड़बड़ाया। हीरोइन, कलाकारों की प्रेरणा स्रोत। कोहली? वो शिकायत भरे स्वर में बोला, तुझे मालूम है कि नशे नशे का वो रास्ता मैं कब का छोड़ चुका हूँ। छोड़ने की कोशिश कर चुके हो, नशा छुड़ाने वाले अस्पताल तक में भी भर्ती हो चुके हो, लेकिन सच ही पक्के तौर से नसावर लेना छोड़ भी चुके हो ये मालूम नहीं। मैं सच ही छोड़ चुका हूँ। हैरानी है, हीरोइन के नशे तो One Way Street बताया जाता है। कहा जाता है कि जो एक बार इस राह पर कदम रख लेता है वो कभी लौट नहीं पाता। मैं लौटा हूँ। मैं तो मुकम्मल तौर से उस नामुराद नशे की किना के किनारा कर चुका हूँ। फ़िलहाल हमेशा के लिए। कमाल है, कैसे कर पाई करिश्मा? जीने की, ज़िंदा रहने की चाह उमड़ पड़ी। कुछ अच्छा, कुछ डिफरेंट करने की अभिलाषा बलवती हो गई। डिफरेंट जैसे कि? मैंने बाथरूम के बंद दरवाजे की तरफ इशारा किया। वो जैसे कि? उसने बड़ी संदिग्धी से अपने अधूरे कैनवस की तरफ इशारा किया। ये। ओह। कोहली, मैं कसम खाकर कहता हूँ कि मैं हीरोइन से बिल्कुल किनारा कर चुका हूँ। मैं सुधर चुका हूँ। पिछले छः महीने से मैं इस नामुराद नशे के पास भी नहीं फटका हूँ। ख्याल तक नहीं किया है मैंने हीरोइन का। लिहाजा करिश्मा किया है। अब कुछ भी समझ लो, लेकिन ये हकीकत है कि पास नहीं फटके हो, लेकिन चाहो तो फटक सकते हो। क्या मतलब? शहर में हीरोइन हासिल करने के तुम्हारे जो कांटेक्ट थे, चाहो तो फिर उनसे उन तक पहुंच बना सकते हो।
जब मुझे मुझे ज़रूरत ही नहीं है तो किसी दूसरे की ज़रूरत के लिए तो बना सकते हो। वो खामोश रहा। उसने बेचैनी से बदलू पहलू बदला। मैं बात को दूसरी तरीके से समझाता हूँ। मैंने बड़े सब्र के साथ बोला, नशे के संसार में कोई तन्हा नहीं होता। नशे के एक तरफा रास्ते पर तुम्हारे कदम से कदम मिलाकर चलने वाले तुम्हारे जैसे और भी राही होंगे। तुमने वो रास्ता छोड़ दिया, पर उस उस पर से लौट आने की नामुमकिन नामुमकिन काम कर दिखाया। लेकिन ज़रूरी तो नहीं कि तुम्हारे हम कदम भी ऐसा कर सके होंगे। ज़रूरी तो नहीं, बड़ी अनिच्छा से उसने कबूल किया। सो there you are. अब बोलो, कौन है तुम्हारे लोग, तुम्हारे पुराने हमकदम, जोड़ीदार? कुछ मेरे जैसे कलाकार लोग ही हैं, लेकिन मैं उनका साथ छोड़ चुका हूँ। नशा छोड़ने के लिए नशेबाज जोड़ीदारों से कोसों दूर रहना ज़रूरी होता है। अभी भी दूर रहोगे? तुम चाहते क्या हो? निश्चित मौत के रास्ते पर तुम्हारी वजह से जो वैकेंसी हुई है उसे मैं भरना चाहता हूँ। क्या? मैं दो तीन ग्राम प्योर अनकट हीरोइन खरीदना चाहता हूँ। ओ नो, ओ यस, बर्बाद हो जाओगे, तबाह हो जाओगे। कोई परवाह नहीं। जानते हो दो तीन ग्राम प्योर अनकट हीरोइन कितने में आएगी? कितने में आएगी? बीस तीस हज़ार रुपए की मेरे पास है। ओ माय गॉड, तुम मुझे मरवाओगे। तुम्हें कुछ नहीं होने वाला, जो होगा मुझे होगा। तुमने सिर्फ इतना करना है कि किसी लोकल डोप पुशर की तक पुशर तक मुझे पहुँचने का रास्ता सुझाना है। लेकिन क्यों क्यों? ये तो मैं हरगिज़ नहीं मान सकता कि तुम नशे की गिरफ्त में आ चुके हो। असल वजह बताओ। उससे तुम्हें कोई मतलब नहीं होना चाहिए। बताओ, लेकिन या कहीं और पहुंचो। ठीक है, सुनो। कल रात हरीश पांडे नाम के मेरे एक सहयोगी की लाश तुम्हारे इस घर से मुश्किल से दो फलांग दूर इसी पूसा रोड की एक गली में पड़ी मिली थी। किसी ने उसकी पीठ में खंजर भोंक कर उसका कत्ल कर दिया था। लाश के मुंह पर लिपस्टिक के धब्बे पाए गए थे और उन धब्बों में प्योर अनकट हीरोइन के कण पा, कण पाए गए थे। मैं अपने सहयोगी के कातिल तक पहुंचना चाहता हूँ, लेकिन ऐसा कर पाने के लिए मेरे पास कोई क्लू नहीं है सिवाय हीरोइन के, जिसके कण की पांडे के मुंह पर लगी लिपस्टिक में पाए गए थे। अब हीरोइन नमक मिर्ची तेल की दुकान पर तो नहीं मिलता ना, मनियारी की दुकान पर भी नहीं मिलता। जहाँ मिलती है उसकी बाबत कोई आम आदमी जान नहीं सकता, उसकी बाबत तो कोई ज्ञानी भी नहीं बता सकता। वालिया, जो ज्ञानी तुम हो।
जो कि मेरी बदकिस्मती है। वो खामोश रहा। देखो भाई, अगर तुम्हारे जोड़ीदार की कत्ल की वजह हेरोइन है, जो कि मेरे समझ से बाहर है कि किधर से है तो समझ लो कि तुम्हारी भी खैर नहीं। वो कैसे? मेरे से पूछते हो, इतने बड़े जासूस हो, खुद नहीं समझ सकते। जिन्होंने तुम्हारे जोड़ीदार का कत्ल करवाया है, वो क्या इसी, इस हकीकत से बेखबर होंगे कि उस कत्ल की वजह से तुम बहुत उछलोगे, बहुत तड़पोगे और उनका कोई सुराग पाने की कोशिश करोगे? उनके पीछे लगने की कोशिश करोगे? तुम्हें ऐसे किसी कोशिश से रोकने के लिए वो क्या करेंगे? क्या करेंगे? तुम्हारा भी सफाया करेंगे और क्या करेंगे? कोई बड़ी बात नहीं है उनके, उन, उनके लिए। हे भगवान! फिर एकाएक वो आतंकित भाव से बोला, तुमने तो मेरे दरवाजे तक पहुँचा दिया। तुम खामखा बात का बतंगड़ बना रहे हो। बतंगड़ तो मुझे लगता है कि पहले ही बन चुका है। अब भगवान के लिए मेरे पर उपकार करो। क्या? यहाँ से टलो, बल्कि पिछवाड़े के रास्ते से यहाँ से निकल जाओ। शायद अभी मेरे देवता दाए हो। शायद उन लोगों को अभी तक खबर ना लगी हो कि तुम यहाँ इस इमारत में मेरे से मिलने आए थे। Kohli, please get the hell out of here right this moment. Sure sure, मैं खुद ही इस कबूतर खाने में ज़्यादा देर नहीं टिकना चाहता। बट फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, क्या किसी जगह का, किसी ठिए का, किसी शख्स का नाम बोलो जो कि मुझे किसी लोकल डोप पुशर तक पहुंचा सकता हो। मैं नहीं बोलूँगा तो क्या करोगे? तो मैं अपने मतलब की बात तो ये कि पंजाबी पुत्र जान कर ही रहेगा। जब एक दरवाज़ा बंद हो तो दूसरा दरवाज़ा खुल जाता है, दूसरा बंद हो तो तीसरा, चौथा खुल जाता है। तो खोल ले भाई, वो तो मैं खोल ही लूँगा, लेकिन बाद में कोई ऊंच नीच हो गई तो तुम नहीं बच पाओगे। क्या? मैं उन लोगों की गिरफ्त में आ गया और उन्होंने मेरे से ज़बरन कबूलवाने की कोशिश की कि मुझे हेरोइन के व्यापारियों का सुराग कहाँ से मिला था, तो मैं मैंने जानबूझकर अपने स्वर को धमकी का पुट दिया। तेरा नाम लूँगा वालिया। क्या कहोगे? वो हौलनाक लहजे से बोला। कहोगे कि उनकी बाबत मैंने तुम्हें बताया? हाँ। तुम झूठ बोलकर मुझे फंसाओगे? हाँ। एक नंबर के हरामी हो सुधीर कोहली। वो तो मैं मैं हूँ ही। मेरे से बड़ा हरामी राजधानी में तो क्या, आसपास चालीस कोस तक नहीं मिल सकता। हे भगवान, अबे साले, मैं तेरा यार हूँ। बना रहने की भी तो कोशिश कर। क्या कोशिश करूँ? जो पूछा है वो बक। फिर मेरा पीछा छोड़ देगा? हाँ। मेरा नाम ज़ुबान पर नहीं लाएगा? नहीं लाऊंगा। फिर यहाँ नहीं आएगा, मेरे पास भी नहीं फटकेगा, वो भी कबूल।
तो सुन, पहाड़गंज के इलाके में एक बार है, नाम है स्टेटस बार। वो दरमियाने में दर्जे का प्यार बार है, जहाँ के इलाके में फैले सैकड़ों होटलों में आकर ठहरने वाले विदेशी ग्राहक ज़्यादा होते हैं। काफ़ी मशहूर जगह है। पहाड़गंज जाकर किसी से भी बात उसकी बाबत पूछेगा तो पता चल जाएगा। वहाँ हर शाम नौ साढ़े नौ बजे करीब एक संतोष सिंह नाम का सिख आता है। वो खिचड़ी दाढ़ी वाला उम्र में कोई पचास साल का लंबा तगड़ा आदमी है, जो कि सिर पर अभी खुली की अभी खुली जैसी ढीली ढाली पगड़ी बांधता है। वो अपनी किस्म का एक ही बंदा है जिसे तू देखते ही पहचान लेगा। वो सरकार ही उस इलाके का डोप पुशर है जो कि हीरोइन अपनी पुड़िया की पुड़िया अपनी पगड़ी में छुपा कर रखता है। तुम्हारा सप्लायर वही था? हाँ, लेकिन तुम्हें तो नशे के, नशे से किनारा किए मुद्दत हो गई है। क्या अब भी वो सरदार वही पाया जाता होगा? उम्मीद करो कि पाया जाता हो। मैंने तो छः महीने से, से उसकी शक्ल नहीं देखी। वैसे गिरफ्तार नहीं हुआ होगा, धंधा नहीं छोड़ा छोड़ दिया गया होगा, किसी और फील्ड में ऑपरेट नहीं करने लगा होगा तो वही होगा। बहरहाल मेरा कांटेक्ट वो ही था और उसके अलावा इस धंधे में किसी दूसरे शख्स को मैं नहीं जानता। कहने का मतलब ये है कि वो सरदार उस बार में न मिला तो यहाँ लौट के आना बेकार होगा। हम्म। तभी वो लड़की बाथरूम से निकली। मैंने सिर से पाँव तक उसे निखारा। अब वो अपनी जीन और स्कीवी पहननी थी और वैसे आम लड़की लग रही थी जैसे कि कैनॉट प्लेस में साउथ एक्सटेंशन में अक्सर घूमती पाई जाती है। वालिया की तंबू जैसे झोल झाल कमीज़ में वो अपने मौजूदा टाइट लिबास के मुकाबले में ज़्यादा ही हसीन और सेक्सी लग रही थी। अब तो वो कैनवस पर उकेरी गई बड़ी बड़ी स्तनों वाली नंगी लड़की तो बिल्कुल नहीं लग रही थी। यानी कि लिबास ने सब बेड़ा गर्क कर दिया था। अब क्या प्रोग्राम है? वो वालिया से संबोधित हुई। भाग जा, वालिया भुनभुनाया। भाग जाओ? कहाँ भाग जाओ? कहीं भी जाके मर, यहाँ से टल। क्यों? अब काम करने का मूड नहीं रहा। उसने उपेक्षापूर्ण भाव से मेरी तरफ देखा और बोली, इसकी वजह से? वालिया ने जवाब न दिया। वो परेशान हाल अपना माथा पकड़े बैठा रहा। ओके डैडियो, लड़की बोली, मैं चली। अब बुलाया तो सैंडल। ओ नो, वालिया भुनभुनाया। ओ यस। और वो पाँव पटकते हुए वहाँ से रुखसत हो गई। अब शायद ही लौटे, मैं बोला। ज़रूर लौटेगी, वालिया बोला। अभी छोटी है ना, इसके लिए तुनक मिजाज है। कई बार ऐसा अल्टीमेटम दे चुकी है, लेकिन लौट आती है। तुम्हारे से फिट है? हाँ फुल, तभी तो लौट आती है। खुशकिस्मत हो। तुम्हारे यहाँ कदम पड़ने से पहले तक तो यही समझता था, अब आगे का पता नहीं। मैं हंसा और फिर उठ खड़ा हुआ। ओके, मैं बोला, मैं भी चला।
पिछवाड़े से जाना, भगवान के लिए पिछवाड़े से जाना। बख्शी रेस्टोरेंट का पिछवाड़े से भी रास्ता है। उधर से रेस्टोरेंट में दाखिल होकर सामने से निकल जाना। और मेरे लिए दुआ करना कि तुम्हारे पीछे लगे, लगा कोई यहाँ तक ना पहुँच गया हो। ओके। वस्तुत मैंने ऐसे कोई कोशिश न की। मैं जिस रास्ते से वहाँ आया था, उसी रास्ते सामने सड़क पर वापस पहुँचा। कोई मेरा पीछा कर सकता था, ये बात मेरे जहन में नहीं आई थी। लेकिन अगर ऐसा था तो ये खुशी की बात थी। यूँ मैं अपना पीछा करने वाले की कोश, की गर्दन दबोच सकता था और उसके ज़रिए अपनी मंजिल तक पहुँचने की कोशिश कर सकता था।